जेहिन दोस्तो मैं हूँ अनू पर आप सब लोग देख रहे है ग्लोबल कॉन्फलिक तो दोस्तो इंडियन एर फोर्स को अल्रेडी 21 रैफेल एर क्रेप्टों का डिलिवरी हो चुका है फर्स स्क्वाडरेन को संपूर्ण करने के बाद अब दूसरे स्क्वाडरेन को भी तैय गेम चेंजर बनेगा मतलब अगर भविषय में भारत किसी लड़ाई में लिप्त होता है तो इन दोनों हत्यारों में से कौन सा हत्यार ज्यादा कारेगर सावित होगा और कौन भारत के जीत को सुनिश्चित करने में प्रमुग भूमिका निभाएगा और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि इन दोनों हत्यारों में गेम चेंजर असल में है कौन तो दोस्तों माना जा रहा है कि इस साल के अंतक इंडियन एरफोर्स को अपना S-400 मिसाल डिफेंस सिस्टम का डिलिवरी रेश्या से शुरू हो जाएगा वैसे अगर देखा जाए तो पिछले साल ही भारत के तरफ से रश्या को रिक्वेश्ट किया गया था कि S-400 के डिलिवरी को जल से जल किया जाए लेकिन कुछ कारणों के वज़ा से और जिस तरीके से ये महामारी पूरा दुनिया में फैला है इससे संभावित रश्या S-400 के डिलिवरी को तेज नहीं कर कर ले जबकि दूसरे तरफ अगर रैफाल एयर क्रेप्टो को देखा जाए तो फ्रांस के द्वारा पिछले साल से ही रैफाल एयर क्रेप्टो का डिलिवरी शुरू कर दिया गया था और इस साल के में महिने के पांच तरीक के दिन फ्रांस के तरफ से फ्रेश तीन और परविश्य में इंडिया को किसी भी लड़ाई में जीत हासिल करने के लिए काफी ज़्यादा मददगार होगा इवन अगर देखा जाए तो एक जहाँ पे दुश्वन के टेरिटरी के अंदर घुसके हवाई हमला करने में मदद करेगा तो दूसरे तरफ दूसरा हतियार दु के दर्मियान हस्ताक्षर हुआ था जब ऑक्टोबर 2018 में प्रेसिडेंट ब्लादेमिर पुतिन भारत के दौरे में आये थे दूसरे इस डील का लागत करीवन 5.43 बिलियन डॉलर है जबकि दूसरे तरफ अगर रैफाल एयर क्रेप्टों को देखा जाए तो ये असल में एक एकशोचबवीस रैफाल एयर क्रेप्टों के डील को काट के किया गया था दौसर 2016 में एकसपेक्ट किया जा रहा था कि भारत द्वारा फ्रांस से करीवन 126 रैफाल एयरक्रेप्ट एमेम आरसी एर टेंडर के तहट खरदा जाएगा लेकिन कुछ कारूनों के वज़ा से भ टाइम्स के एक रिबोट के मुताविक अगर S-400 और राफाल एरक्राप्टों को देखा जाए तो इंडिया के लिए S-400 सिस्टम राफाल से आगे बढ़के गेम जेंजर साविध होगा और दोसो इसके पीछे जो प्रमुक कारण बताया गया है वो है असल में S-400 मिसाइल सिस् सिस्टम असल में एक इतना flexible और mobile सिस्टम है कि कुछी मिनुटों के अंदर इसे आसानी से दुष्मन के खिलाब तैनादी किया सकता है दोसो इवन S-400 एक भारी भरकम long range के सिस्टम होने के बावजूद ये काफी mobile है S-400 के हर एक equipment ओ को Russian निरमीद 8x8 off-road truck के ऊपर mount किया आता है जिससे दुष्मन को इन missile सिस्टमों को track करने में काफी यादा difficulties होता है दोस्तों S-400 missile defense system के सबसे ताकदवर हिस्सा है इसमें इस्तेमाल होने वाले 92 N6E active electronically scan array radar जिसे ग्रेव स्टोन भी कहा जाता है और दोस्तों ये एक ऐसा radar है जो 600 km distance में करीवन 300 target को track कर सकता है और range radar एक command vehicle एक target acquisition radar और दो battalion launchers होते हैं जिनमें से हर एक launcher में 4 missiles होते हैं दोस्तों even S-400 missile को इसलिए भी घातक माना जाता है क्योंकि इसके missile को replace करना भी काफी आसान है क्योंकि इसमें एक storage come launching tube का इस्तिमाल किया गया है जिसे कई-कई जगाओं में canister tube भी कहा जाता है दोस्तों में बताया जाता है कि भारत के जो हर एक regiment होगा उन में संभावी 4 battalion हो सकता है और हर एक battalion में 9 launchers और 120 missile हो सकता है पर दोस्तों ये कोई आधिकारी जानकारी नहीं है क्योंकि इसके बारे में आधिकारी group में अब तक कोई खुलासा नहीं किया गया इवें दोस्तों S-400 missile system के और एक ताकतवर feature इसमें इस्तेमाल होने वाला अलग-अलग type का missile है S-400 system total 4 different type के missileों से operate होता है जिनमे 48N6 DM असल में 48N6M का एक upgraded version है जो एक 200 km range वाला missile है जो already S-300 PMU system में इस्तेमाल होता है दूसरे तरव इसके इलावा S-400 का सबसे ताकतवर missile है 40N6 जो करीवन 400 km range में target को तभा कर सकता है और दूसरे तरव इसके इलावा 9M96E और 9M96E2 जैसे medium range का भी surface to air missile S-400 system में इस्तेमाल होता है जो maximum 120 km के दूर तक target को निशाना बना सकता है और S-400 सिस्टमों में 4 अलग-अलग type के अलग-अलग range के missile इस्तेमाल करने के वज़ा से ये एक काफी cost efficient system भी है क्योंकि short range में target को निशाना बनाने के लिए महंगा long range के missile के इस्तेमाल का आवश्यक्ता नहीं पड़ता है और S-400 सिस्टम target को और target के range को देखते हुए बहदर generation के fighter aircraft को भी challenge कर सकता है दोसो अपके जानकारी के लिए बता दू कि जो रैफाल aircraft को भारत द्वारा खरीदा गया है ये कोई 5th generation के fighter aircraft नहीं बलकि एक 4++ generation के multi-role fighter aircraft है जिसे डैसनल aviation के तरफ से निर्मान किया गया है और भारत और फ्रांस के इलावा इसे Egypt, Greece और Qatar द्वारा इस semi-stealth aircraft भी कहाया सकता है ये 5th generation के fighter aircraft के जैसा एक total stealth aircraft तो नहीं है लेकिन radar में अपने आपको काफी हद तक छुपा सकता है दूसरे तरफ अगर देखा जाए तो रैफाल aircraft में इस्तेमाल होने वाले active electronically scan radar काफी ताकदवर radar है जो दुश्मन के fighter aircraft को को खाली दूर से देख नहीं system में गिना जाता है इसी वजाए से रैफाल aircraft को लेके ये विदावा है कि ये आसानी से दुश्मन के शेतरे के अंदर घुसके दुश्मन के air defense system को तभा कर सकता है जबकि इसके इलावा रैफाल aircraft में इस्तेमाल होने वाले हतियार इसके ताकत को और ज्यादा मश्बूत करता है रैफाल aircraft के साथ भारत को meteor जैसे air-to-air missile मिला है जो दुनिया के सबसे ताकतवर air-to-air missile में से एक है इवन इसका range इतना अधिक है कि ये दुश्मन के air captain के द्वारा रैफाल aircraft को को देखने से पहले ही उसे धेर कर सकता है रैफाल aircraft में और एक हतियार है scalp missile के नाम से जो की ए दोस्तो रैफाल aircraft को दुनिया के कुछ उन गिने चुने fighter aircraft में देखा जाता है जिसके पास super cruising capability है मतलब ये aircraft बिना after warning के सहारे ही super sonic रफतार से travel हो सकता है और ऐसा features खाली कुछ ही aircraft में है जबकि 5th generation के fighter aircraft के रूप में F-22 ही एक मात्र ऐसा aircraft है जिसमें after warning के सहारे super sonic रफतार मे के बावजुद भी चाहना इनी खुवी के वज़ाए से इसे लेके इतना ज़्यादा खौफ में है कि इसके सामने अपने 5th generation के fighter aircraft के तैनाती का बात करता है तो दोस्तो ये था आज का वीडियो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो से लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हूँ अब बैल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले जैहिंद